हेलो फ्रेंट्स के लिए लेकर आया है जो आपके कई एक्जामों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जैसे आपका लेकपाल है वीडियो है पीचियस है इस तरह के एक्जाम में इस तरह के कोश्चन पूछे जाते हैं तो उसी का प्रैक्टिस सेशन आपके साथ ने है उम्मित करता हूं कि आपके लिए बढ़ावकियों के सावित होगा और आप ध्यान से सुनिए शेयर करिए लाइक करिए जो गलतिया हो उनको कमेंट करिए और बताइए कि किस तरह के सुधार की आवस्चता है देखते हैं और आते हैं पहले कोश्चन में किस में आते हैं आते हैं पहले कोश्चन में तो पहला कोश्चन आप लोग पढ़ लीजिए सही से और बताइए कि पहले कोश्चन का अंसर क्या होगा ठीक है तो पहला क करें तो 2 मट मिर्टी होती है क्योंकि 2 मट मिठी में पोटास की मातरा आधिक होती है क्या होती है अधिक होती है और बाकी सभी में पोटास की मत्रा क्या होती है कम होती है तो इसलिए इसमें उर्वरक का कम अवस्थ सकता होती है क्या होती है उर्वरक की कम अवस्थ सकता होती है खिक है उर्वरक कि क्या होती है कम अवस्थ सकता होती है जबकि बाकी मिट्टी में हुमस की कमी होती है हुमस की और पोटास की कमी होती है हुमस और किसकी पोटास की कमी होती है इसलिए इनकी उर्वरक चमता इसके कम प्रिजन में कम होती है और जिस चीज की कमी होती है वही चीज फर्टिलाइजर के रूपिया उर्वरक के रूप मे इसमें प्रयोग किया जाता है इसलिए इसका पहले का जो answer है वो हमारा तीसरा सही हो गया पहले का क्या सही हो गया? तीसरा सही हो गया ठीक है? आप इसके बाद आते हैं हम next question में और next question हमारा क्या है किसान भही किसके द्वारा तैयार की जाती है आप जो ग्रामीर परिवस के हैं वो लोग तो जानते हैं लेकिन जो सिटी के हैं वो लोग भी जान ले जो किसान बही है वो हमारी किस के द्वारा तयार की जाती है लेकपाल के द्वारा तयार की जाती है किस के द्वारा तयार की जाती है लेख पाल के द्वारा तयार की जाती है किसान बही में होता क्या है किसी भी किसान का क्या किसी भी किसान का जो भी किसान है किसी भी किसान का जमीन का किसका जमीन का और उत्पादन का किसमें क्या चीज उगाई जा सकती है उसका लेखा जोका होता है और तयार करने वाला इसे 10 रुपई में किसान को देता है कितने रुपई में? 10 रुपई में किसान को देता है तो इसका answer काँ सा हो गया? लेखपद अब आते हैं next question नेश्ट को़शन है, उत्तर है अब धेश में मन्रेगा कब लागू किया गया था? मनरेगा कब लागू किया गया था तो ये सभी लोग जानते हैं महतमा गांधी के जन्म दिवस पर कब? महतमा गांधी के जन्म दिवस पर कब लागू किया गया था? 2 अक्टूबर 2009 को तीसरा अफशन सही हो गया तीसरा अफशन क्या हो गया? सही हो गया इससे पहले फरवरी का फरवरी 2006 को इसे नरेगा के लागु किया गया था और जिसे बाद में 2 अक्टुबर 2009 को इसको क्या कर दिया गया मनरेगा कर दिया गया इसका नाम क्या कर दिया गया मनरेगा कर दिया गया ये लोगों को 100 दिन के ग्रामीर परिवेस में रहने वाले लोगों के लिए 100 दिन का रोजगार मुहया कराता है कितने दिनों के लिए 100 दिन के लिए रोजगार लोगों को सव दिन के लिए रोजगार प्रोवाइड करता है क्या करता है रोजगार प्रोवाइड करता है ठीक है सव दिन के लिए रोजगार की गारंटी देता है आते हैं नेक्स्ट कोईश्चन में और हमारा नेक्स्ट कोईश्चन क्या है नेश्ट कोईशन निम लिखित में से किस यंद्र की साहजता से मांचित्र को बढ़ाया और घटाया जा सकता है तो मांचित्र को बढ़ाने घटाने के लिए हम लोग किस यंद्र का प्रेयोग करते हैं पेंटोग्राफ मुझे पूरा उम्मीद है कि यह कोईशन किसी को नहीं आता रहा होगा जगरफी वाले स्टूडेंट को छोड़ करके तो इसके लिए कौन सा प्रेयोग किया जाता है पेंटोग्राफ एक इस यंद्र का भी आप नाम लेजिए यह जो थेयोलाइड होता है यह दूर्बीन की तरह एक यंत्र होता है इसमें क्या लगा होता है सेक्स्टेंस लगा होता है ठीक है और यह क्या करता है जैसे कोई पूल बना है क्या बना है पूल बना है तो पूल की उचाईन आपने में किसी इमारत की उचाईन आपने में पेड़ की हाइट नापने में इत इनकी help से इससे क्या किया जाता है, एंगिल ना पा जाता है, height ना पी जाती है, और distance तरह की चीजों को ना पा जाता है, यह थेओलाइट का काम है, और नक्सा वीसी तेटो जनरेट करने का काम है, इसमें कोई वैसी विश्थेस बात नहीं है, ठीक है? कुट पालन को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा कौन सा दर्जा प्रदान किया गया, यह आप सबी लोग जानते हैं, कुट पालन को उत्तर प्रदेश सरकार ने किसका दर्जा प्रवाइट कर दिया है, क्रसी का दर्जा प्रवाइट कर दिया है, कक्सी का दर्जा कब की गई यह अभी हाल का question है और बहुत important है इसलिए एक question को ध्यान से देख लीजिए ठीक है कब की गई March 2000 कब March 2020 में कब जब Corona चरम पे था तो लोगों को रोजगार की कमी हो गई थी किसकी कमी हो गई थी रोजगार की कमी हो गई थी तो उन इस वे रोजगारों के लिए जो दूसरी जगह सरक आपने घर भाठ करके आए थे उनके लिए ये गरीब कल्याण योजना के सफ्रुमाद उत्तर्त डेश सरकार की गयी थी विभीन विभीन सरकारों के द्वारा नेक्स्ट कोईचन हमारा आता है जो नेक्स्ट कोईचन है उत्तर्क देश भूराजस्वदिनियम की किस धारा में अधिकार अभिलेक का वर्डन है किस धारा में अधिकार अभिलेक का वर्डन है ठीक है तो हमारे कौंसी धारा में अधिकार अभिलेक का वर्डन है धारा 32 में क अधिकारवलेख किस में है धारा 32 में है अब इसमें हमें यह बताना है कि धारा 53, 34 और 31 भी किस काम के लिए है बताइए धारा 33, 34, 31 किस काम के लिए है तो इसमें एक और धारा important है कौँसी एक और धारा important है 23 जो भूर आजस्व के लिए होती है एक और धारा important है किसके लिए 23 जो किसके लिए होती है भूर आजस्व के लिए इसके लिए भूर आजस्व के लिए यह भी note कर लीजिए किसके लिए होती है भूर आजस्व के लिए तो यह नेस्ट क्वेश्चन है भारती भूमाप के संदर्व में निमलिखित में कौन सा कथन असत्य हैं भूमाप के संबन्द में कौन सा कथन असत्य हैं तो इसमें क्या है दस कड़ी वराबर एक जरीब होता है ठीक है दस कड़ी वराबर एक गठा होता है बीस गठा बराबर एक जरीब होती है और असी गठा बराबर एक फल्लांग होता है ये तीनों सही है लेकिन एक जरीब बराबर एक स्वस्ती नहीं 165 फीट होता है कितना होता है 165 फीट होता है इसका मैंने एक वीडियो बना करके ह हमारे चैनल पर पड़ा है आप उस वीडियो को देख लीजी जिसमें क्या है ठीक है जिसमें क्या है कि आपको इसकी सारी काईयां एक जगे पर अच्छे से समझाई गई कितने में भीगा होता है कितना एक्टेयार होता है कितना यूनिट होता है कितना फलांग होता है क्या फाइदा उठाईए next question है तैसील में माल गुजारी की वसूली की जुम्मेदारी किसके पास होती है तो तैसील में जो माल गुजारी का लेखा जोखा होता है किसके पास होता है तैसीलदार के पास किसके पास होता है तैसीलदार के पास वसूल करता। ठीक है तो इसका answer कौछ ऑगया। पहला इसका answer कौछ होगया। Next question पर आते हैं उत्तर्प passport रेश का सीमावर्ति रेश कौन सा है। ठीक है? तो इत्तर्प सीमान रेश का है। नेपाल। उत्तर प्रदेश का सीमा औरती देश कौन सा है नेपाल नेपाल के रावा जो उत्तर प्रदेश है नेपाल के रावा जो क्या है उत्तर प्रदेश है वो क्या है नेपाल के रावा जो उत्तर प्रदेश है वो आठ राज्यों से गिरा है कितने आठ राज्यों से गिरा है ठीक ह क्लबाव एसा राजा इसी तरह सारे राज इससे जुड़े हुए एसारे राज इससे जुड़े हुए नेक्स्ट कोश्चन है हमारा उत्तर की देश राजी की पूर से पस्चिन तक की लंबाई कितनी है तो पूर से पस्चिन तक की लंबाई आप सबी लोग जानते हैं कितनी है छैसो पच्चास किलो मेटर कितनी है छैसो पच्चास किलो मेटर तो उत्तर से दच्चन कितनी है, 240 किलोमीटर, कितनी है, 240 किलोमीटर, नाथ से साउथ, इस्ट से वेस्ट, ठीक है, इसका कौन सा एंसर सही हो गया, तीसरा, कौन सा सही हो गया, तीसरा, अब आते हैं, next question में, अब आते हैं, किस में, next question में, और next question हमारा का उसा है, किस अधिनियम के अंतरगत किया गया था आपको यह बताना है तो उत्तर पिदेश खादी यह ग्राम उद्धोग अधिनियम होना इस सुकम में बना था उन violation स्थापना की गई थी के और अपसन सही हो गया अपसन कौन सही हो गया दो सही हो गया ठीक है तो ये भी आपको कोशल हो गया और क्या है ग्रामयो levar प्रभावी कार्बनिक आमला कौन सा है तो वो है हमारा कौन सा है आग जैली कमल यह तो आपसन कौन साही हो गया तीसरा और यह क्या है कि जो हमारी पालक होती है तो जो पालक होती है इसी को डंक्टर क्यों खाने के लिए मना करता है तो उससे क्या पथरी यानि कि स्टोन की विमारी हो जाती है किसकी बिमारी हो जाती है, इस्टोन की बिमारी हो जाती है, पथरी यानि कि किसकी, इस्टोन की बिमारी हो जाती है, किससे, पालक से, क्योंकि पालक में क्या होता, 100 ग्राम पालक में, कितने ग्राम में, 100 ग्राम पालक में, 600 मिलिग्राम, क्या हो पाया जाता है, आग जैली कम इसलिए डांक्टर पत्री वाले मरीज को ये खाने से मना करते हैं, पत्री वाले मरीज को पालक खाने से मना करते हैं, उत्तर पिदेश का सबसे पस्चिमी जिला काउन सा है, तो सबसे पस्चिमी जिला की अगर बात करेंगे, तो यह हमारा सबसे पस्चिमी जिला हमारा क्या है समली पूर्वी की बात करें तो बलिया उत्तरी की बात करें तो सारण पुरह और दच्छनी की बात करें तो सो्न बद्र दच्छनी की बात करें तो सोन बंदर West, East, North, South कौन सा पूछा है? पश्चिमी तो कौन सा अप्शन सही हो गया? पहला पहला विकल्प आपका सही हो गया पहला विकल्प आपका क्या हो गया? सही हो गया आते हम next question में और next question हमारा क्या है? पूसा में गाली किसकी उन्नत किसम है? पूसा में गाली किसकी उन्नत किसम है? तो ये question के वहल रटने वाला है और इसमें कुछ बताने की ज़रूरत नहीं पूसा में गाली किसकी किसम है? ये रट लीजिए पूसा में गाली गाजर की किसम है? जो आपकी बैगनी ये लाल बैगनी कलर की गाजर होती है उसे क्या कहते हैं पूसा में घाली कहते हैं तो कौन सा अफसन सही हो गया चौथा अफसन सही हो गया आते हैं नेश्ट कोश्चन में, नेश्ट कोश्चन आपका है, निमलिखित में से कौन सा राजा सु परिशत के अनुभाग 5 से सम्बंदित नहीं है, ठीक है, अनुभाग 5 से सम्बंदित नहीं है, तो अनुभाग 5 से कौन नहीं सम्बंदित है, बताइए, अनुभाग 5 से कौन नहीं स क्योंकि अनुभाग जो पांच है क्या है अनुभाग जो पांच है तो अनुभाग पांच में सबसे पहले हमें जानना होता है कि अनुभाग पांच में हाई क्या ठीक है तो इसमें क्या है नए मंडलों क्या है नए मंडलों क्या है नए मंडलों क्या है नए मंडलों तैसीलों परिवर्तं के संब्द में उल्लेख किया गया है। कौन सा गलत है जमीदारी उन्मूलन गलत है तो फिर जमीदारी उन्मूलन है किसमें तो जमीदारी उन्मूलन किसमें है अनुभाग एक में यह किसमें है अनुभाग एक में ठीक है जमीदारी उन्मूलन किसमें है अनुभाग एक में आते हैं चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन म अच्छी गुर्वत्तर गतेल होता है क्योंकि इसमें क्या पाई जाते हैं। एक संदतर्प्ध हैं. और असंदतर्प्त की? वशी मात्रा पाई जाते हैं. संत्रप्त में क्या होता है कि अगर संत्रप्त वसा खाते हैं तो संत्रप्त वसा से कोलेस्ट्राल बढ़ जाता है क्या बढ़ जाता है कोलेस्ट्राल बढ़ जाता है और जो हमारे स्वास्त के लिए हानिकार रखोता है और असंत्रप्त व्षा से जो नसों की वाहनी नलिया होती हैं उसमे ब्लड में बीच में ठकके जमजाते हैं इसलिए असंत्रप्त तेल खाया जाता है, इसलिए लोग इस केल का उपयोग करते हैं, तीफे, डालडा हो गयरा प्रयोग कम किया जाता है, नेक्ट है उत्तर्प देश में विधान परिशत की स्थापना कप की गई थी, अच्छा कोश्चन है, और विधान परिशत की स्थाप इस समय उत्तर्प देश में कितनी विधान परिशत सीटे हैं, इनका चुनाओ अलग अलग तरीके से होता है, ठीक है, और ये कितने वर्ष के लिए होता है, 6 वर्ष के लिए होता है, कितने वर्ष के लिए, 6 वर्ष के लिए, और प्रतेक दो वर्ष में, कितने प्रतेक दो वर्ष में, क्या करते हैं, प्रतेक दो वर्ष में होता क्या, प्रतेक दो वर्ष में सदस इसके 1 by 3rd रिटायर होते रहते हैं, कितने 1 by 3rd रिटायर होते हैं, और ये अलग-अलग फिल्ड से होते हैं सब क्या किया जाते हैं अलग-अलग फिल्ड से रखे जाते हैं क्या किया जाते हैं अलग-अलग फिल्ड से रखे जाते हैं तो कब हुए थैं उन्हें 37 में इसके इस्थापना की गई थी थीक है अगर इसके बारे में डीटेल पढ़ना है तो हमारे किसके जो संविधानिक वीडियो है किसके संविधान के वीडियो है इन वीडियो को क्या करिया वाले वीडियो को हमारे चैनल पर आके देखिए आपको डिटेल पूरी वहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगे आते हैं नेक्स्ट कुश्चन में और नेक्स्ट कुश्चन हमारा ग्राम पंचायत के अध्यत्ष अत्वा सदस्य का सुनाव लड़ने के लिए निवतर उम्र कितनी होती है ठीक है तो इसके लिए उम्र कितनी होती है 21 वर्स कितनी होती है 21 वर्स और किसके लिए आप अगर हम बात करें कि राज्य सभा के लिए उसके लिए विदान सभा के में विदान सभा के लिए अगर बात करें किसके लिए विदान सभा के लिए ठीक है अगर बात करें तो उसमें दो होता है, बिधान मंडल में, बिधान सभा और बिधान परिसर, तो बिधान सभा के लिए कितना, 25 वर्स, और लोग सभा के लिए भी कितनी, 25 वर्स, अजब की, बिधान परिसर, इसके लिए, बिधान परिसर, और राज सभा, बिधान परिसर, और राज सभा के उम्र होती है, वो कितनी होती है, 30, कितनी होती है, 30 होती है, कितनी होती है, 30 होती है, तो इसके जुनाव लगने के उम्र, कौन साफसन सही हो गया, पहला, कौन साफसन सही हो गया, पहला, next question है, उत्तर्त देश सरकार द्वारा, क्या, उत्तर्त देश सरकार द्वारा कुकुट और आते हैं नेक्स्ट कुष्चन में ग्राम सभाओं के हाट बाजार मेला तालाबों में होने वाले आई बैसम बंदी कार किस अनुभाग के आधीन होते हैं होने वाले कार किस अनुभाग के आधीन होते हैं बताईए किस अनुभाग के आधीन होते हैं जो होने वाले कारें होते हैं ये अनुभाग दो क्या दीन होते हैं? और पहले question आया था इसलिए अनुभागवारी पूरी लिस्ट आप हमारे जा करके चाहे वीडियो में देखिए और यहीं से देखिए यह अनुभागवारी पूरी लिस्ट आपको वहां देखने को मिल जाएगी तो आते हैं next question में और हमारा next question क्या है next question है अंगूर की हेन वा चिकन बीमारी का कारण है हेन वा चिकन बीमारी का कारण होता है जब अंगूर के पौधे में बोरान की कमी हो जाती है तो क्या हो जाता है हेन वा चिकन नमक बीमारी लगती है ठीक है जब फसलों में जैसे धान और गेहूं मे जब जिंक कमी हो जाती है तो पौदे क्या हो जाते है पीले पड़ जाते है तो इसमें जिंक डाला जाता है ठीक है इसी तरह जब सूच तर्तो की कमी हो जाती है तो कापर और लोहा का प्रयोग किया जाता है लेकिन अंगूर में इस बिमारी को दूर करने के लिए बोरान आगजिलेट का छिलकाओ किया जाता है इसका किया जाता है बोरान आगजिलेट का छिलकाओ किया जाता है इससे बिमारी दूर हो जाती है लोग सभा यह जन जाती संस्थान कहां पर इस्थित है यह आपको बहुत पेट कोश्चन है और यह हमारा कहा इस्तित है लखनों में यह रटने वाला कोश्चन है और इसमें कुछ समझाने की ज़रूरत नहीं है ठीक है आते हैं हम नेक्स्ट कोश्चन में उत्तर प्रदेश का मलीहाबाद किसके लिए प्रसिद्ध है वैसे अगर मलीहाबाद की बात क और यहां से 20 के पूरे 20 को आम सप्लाई की जाते हैं तो उत्तर प्रदेश का मलीहाबाद किसके लिए देश हैरी आम के लिए प्रसिद्ध है और उत्तर प्रदेश में 13 दस्कृ ब्रद्दीवाला अगर जिला की बात करें तो अंगर घृत्म पुद्धन और यहां की जो ब् प्राक्स कितनी 49% ब्रद्धी हुई पिछले 10 की ब्रद्धी और दूसरे नंबर पर कौन रहा गाजियाबाद इसमें लगभग 41% हुई गाजियाबाद में कतने हुई 41% हुई और सबसे जो कम हुई वो देवरिया में हुई और वो कितनी 14% हुई तो हमारे इस अंसार कौन सा एंसर सही हो जाता है दूसरा एंसर सही हो जाता है तो इस तरह से आज ही हमारे 25 क्वेशन जी एस के क्रसी एग्रिकल्चर के पार्ट के थे जो PCS लेकपाल वीडियो सभी एक्जामों के लिए बहुत ही इंपर्टेंट है एक बार फिर से देखिएगा कोई गलती हो सजेस्ट जरूर करिएगा लाइक करिए शेर करिए और हमारे साथ जुड़े रहे हमें उम्मेद कर प्र क्या है